नमस्कार आज मैं आप से बात करने वाला हूँ कि किस प्रकार आप स्ट्राबेरी की खेती करके अपने घर पे स्ट्राबेरी का खेती करके छोटे से गंबले में उसको लगा के बहुत अपने पैसा भी बचा सकते हैं और एक अपना अच्छा-खासा सौग भीया पूरा कर सकते हैं जैसे कि हमें पालूम है कि मार्केट में स्ट्रोबरी का रिट लगबग 400-600 रुपे प्रती केजी के साब से यह मिलता है तो यह आपको अगर आप बार-बार इसका सेवन करते हैं तो यह बहुत जाद आपको महंगा पड़ता है तो क्यों सबसे मज़े की बाद यह फैट फ्री होता है तो इसलिए आपको इसका सेवन जरूर करना चाहिए अगर आप करते हैं तो जरूर आपको इसके पांधी को अपने घर पे एक चोटे से गंबले में आप इसको लगा सकते हैं आईए मैं इस वीडियो में आपको पूरी प्रोसेस बताऊंगा कि किस तरीके से आप इसको अपने घर के गंबलों में लगा सकते हैं देखे सबसे पहले जो आपको चीज़ें चीह होंगी नमबर एक गंबला बड़ा सा पॉट आप ले सकते हैं जो आट इंजी का भी हो सकता है उससे बड़ा भी ले सकते हैं दूसरा कुछ आप क्ले मिट्टी पूछ ले लीजए आप सेंड अगर असपास अव्लेबल है बालो ले लीजए और थड आप को ले लेनी है, अब बात करते हैं कि प्लांट कैसे होगेगा, देखिए जो स्ट्रोबेरी होती है, इसमें जो आप ये पैनेट्रेशन देख रहे हैं, यही इसका सीड है, यह जो डिपस इसमें अंदर को हैं, यही इसके सीड है, तो आपको क्या करना है, बाजार से एक पार स् मिल जाता है अब आपको इस सीट को पहले आपको मिट्टी को या जो आपने वर्मी कंपूस्टे उसको गंबले में फिल अप कर लेना है दैन उसके बाद यह स्लाइट को काट की आपको उसमें एक इंच लगभग उसमें मिट्टी से इसको ढग देना है ज्यादा गहरा नहीं दालना है उसकी स्लाइट को मतलब स्ट्रोबेरी को काट के आपने डाल देना है और उपर से हलका सा पानी दे देना है ठीक है दोस्तों अब रही बात यह आपका अपने यह काम कर लिया यह आपका लगभग 25 से 30 दिन में यहां पर प्लांट ग्रो करने लगेगा आप अगर स्ट्रोबेरी काट के डालते तो कम से कम आपके 20-25 पेड़ आसानी से उग जाएंगे अब आपको क्या करना है इनको सिफ्ट कर लेना है या फालतू पेड़ आप निकाल दीजिए या दो रख लीजिए एक पॉट में और आप 3-4 पॉट में इनको सिफ्ट कर सकते हैं पूर यह लेकर आपके यहां पर घर्मी होती है तेमपरेचर अगर जादा रहता फिर भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है क्योंकि गर्मी जादा लंबे समय तो रहती नहीं है एक या दो महीन है उस टाइम पर ठोड़ा प्लांट को दिक्कत आए गी आपको इस नमें प्लांट को ठंडी जगह पे रखना है और रेगुलरली उसको पानी देना है वाटरिंग उसकी रेगुलरली करनी है तो इससे आपको कोई दिक्कत की बाद नहीं है तो इस तरीके से आप स्ट्रबरी जैसे महंगे फल को भी अपने घर में लगा सकते हैं और इससे होने वाले फाइदे आप असानी से कर सकते हैं इसके बहुत अच्चे फाइदे होते हैं इसके अलावा दोस्तो मैंने अभी इस पर कीवी कैसे होगा है इसके बारे मैं जानकरी दिये कैसे आप अपने घर के गार्डन पर घर की छट पर जो है टेरिस पर आप अपना कीवी के फल भी लगा सकते है ये जस्टिक अंगूर के बेल टाइप होती है और कीवी का फल बहुत फाइदे मंद होता है बहुत गुणकारी होता है हमारी हैल्थ के लिए तो वो चीज भी आप अपने घर पे असानी से उगा सकते हैं दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा जरूर बताइए अपने अनुभाव कमेंट्स में शेयर कीजिए चैनल को लाइक कर लीजिए सब्सक्राइब कर लीजिए इस चैनल पर मैं ऐसे ही आपको बेतरीन आइडियेस देते रहता हूं ताकि आप अपनी घर की गार्डन को और ब् करने वाद थैंक यू